दोसो टीवी इंडस्ट्री से जुड़े कलाकारों की चाहत हमेशा से ही बॉलिवुड इंडस्ट्री में बड़ा नाम कमाने की रही है सना खान से लेकर अक्ट्रिस यामी गौतम समीत कई ऐसे हसिनाई हैं जिन्होंने बॉलिवुड में एंट्री करते ही अपने बोल्ड अवतार से हर किसी को चौका दिया था और इन टीवी के संसकारी बहुओं के इस बोल्ड अंदास को देखते हुए अब सब काफी हैरान भी रह गए थे वलकसर ही अबिनीत्रिया लाइम लाइट में बने रहने के लिए कुछ न कुछ ऐसा जरूर करती रहती हैं जो इस बज़ा से ये अक्ट्रेस सुर्ख्यों का हिस्सा बन ही जाती है आपको बता दे कि हाल ही में सना खान ने बॉलिवूर इंडस्ट्री से अपना रिष्टा तोड़ लिया है लेकिन एक वक्त ऐसा भी रहा जब सना खान ने टीव इंडस्ट्री में बने रहने के लिए बोल्ड अफ्तार भी अपना लिया था आईए नसरालते हैं कुछ ऐसे ही सुन्सकारी अबिनेट्रियों पर जिन्हों ने बॉलिवूर में आने के बाद बोल्डिनेस की सभी हदे पार कर दी इस लस्ट में नमबर वन पर नाम आता है आक्टरस सुरवीन चावला का फिल्म है स्टोरी टू में सुर्वीन चावला ने लीट किरदार ने भाया था इस फिल्म में सुर्वीन चावला ने जय भानुशाली के साथ जम कर रोमांस किया था आपको बता दें कि अपनी करियर के शुर्वा सुर्वीन चावला ने संसकारी किरदारों से की थी लेकिन लाइम लाइट का हस्सा बनने के लिए टीवी इंडूस्ट्री के बाद बॉलिवूर्ड में अपनी पहचान बनाने के लिए सुरवीन चावला ने टीवी आक्टर जय भानुशाली के साथ स्विमिंग पूल में कई किसिंग सीन्स दिये इस लिस्ट में नमबर दो पर नाम आता है अक्टरस सना खान का दोस्तों बिग बॉस ड्रेसे शोव से धमाल मचा चुकी अक्टरस सना खान फर्म वजवा तुम हो में कई बोल सीन्स दे चुकी हैं आपको बता दे कि सना खान ने फिर्म वज़ा तुम हो में अपने को आक्टर के साथ कई किसिंग सीन्स और इंटिमेट सीन्स भी दिये थे जिस वज़ा से मुस्लिम कम्यूनिटी ने उन पर कई तरह के सवाल भी उठाये थे वहीं उनके रिवेरिंग ड्रेसे और उनके बोल्ड अंदास को देखते हुए भी काफे बबाल मचा हुआ था लेकिन बॉलिवूर्ड में अपने करियर को बनाया रखने के लिए सना खान ने बोल्डनेस का ही सहरा लिया इस लिस्ट में नमबर तीन पर नाम आता है अक्ट्रेस हीना खान का टीवी सीरियर में संसकारी बहु बनकर नाम कमाने वाली हीना खान ने बॉलिवूर्ड में एंट्री मारते ही अपना बोल्ड अपतार दिखाने में भी हिच के चाहत महसूस नहीं की बता दें कि हिना खान ने फिर्म हाक्ट में अपनी को आक्टर के साथ कई किसिंग सीन्स दिये साथ ही बॉलिवूर्ड में अपनी जगा बनाने के लिए हिना खान ने भी बोल्डनेस का ही सहरा लिया आपको बता दें कि टीवी पर अक्षरा बहु से फेमस हुए अक्ट्रेस आज कॉल इंस्ट्रग्राम पर अपनी बोल्ड और बिकनी फोटो से भी खुब जादा सुर्ख्यों में बनी रहती हैं इस लिस्ट में नमच्वार बनाम आता है टीवी की खुबसूरत नागिन मिशुमार अक्ट्रेस कर्रिश्मा तन्ना का दोसों फिल्म संजु में कर्रिश्मा तन्ना का छूटा साही रोल था लेकिन उन्होंने हर किसी का ध्यान अपनी और खीचा था अपनी रिविलिंग ज्वेस से लेकर अपनी बोल्ड रंदा से कर्रिश्मा ने सब को ही हैरां कर दिया था वह कर्रिश्मा ने लाइम लाइट में बनी रहने के लिए कई बार इस तरह की बोल्डनेस सरयाम जाहिर भी की है बिग बॉस के घर में भी बत और कंटेस्टरिन कर्रिश्मा तन्ना ने उपेन पटेल को किस कर दिया था तो वहीं फिल्म संजु में भी कर्रिश्मा बोल्डनेस की सबी हदे पार करती हुई नजर आ चुकी है इस लिस्ट में नमबर पाँच पर नाम आता है अक्ट्रेस यामी गौतम का दोस्तों टीवी सीरियल चांद के पार चलो और ये प्यार ना होगा कम में नजर आ चुकी है अक्ट्रेस यामी गौतम ने पहली बॉल्यूड फिल्म विकी डॉनर में आयुश्मान खुराना के साथ कई बोल्ड सीन्स दिए थे आपको बता दें कि अक्ट्रेस यामी गौतम को मोस्ट बेजारेवर विमन का खिताब भी हासिर है लेकिन फिल्म विकी डॉनर में ही नहीं यामी गौतम ने फिल्म काबिल और सनमरी जैसे फिल्मों में भी बोल्ट किरदार निभाया है इस लिस्ट में नमब च्वे बनाम आता है अक्ट्रिस श्वेता तिवारी का टीवी सीरियल मेरे डायज के दुल्हम में नज़र आ रही है अक्ट्रिस श्वेता तिवारी भी सालों पहले बड़े परदे पर अलगी अफ्तार में नज़र आई थी फिल्म बिन बुलाए बाराती में अक्ट्रस आइटम डांस करती हुई नज़र आई थी आपको बता दें कि श्वेता तिवारी ने अपने करियर के शुरुवात का सौटे ज़ंदगी की सीरियल से की थी इस सीरियल से उने खुब ज़्यादा लाइम लाइट भी मिली तो वहीं श्वेता तिवारी कई भोशपुरे फिल्मों में भी बोल्ड रप्तार में नज़र आ चुकी है और बॉलिवुड ही नहीं श्वेता तिवारी ने अपने विब सीरीज हम तुम एंड देम में भी काफी बोल्ड किरदार निभाया है उन्होंने अपने को आक्टर के साथ शवर लीती हुए एक किसिंग सीन भी दिया है जो इस पर काफी बवाल मत चुका है तो दोस्तों देखा आपने हमारे वीडियो में कि किस तरह से टीवी पर सुन्सकारी बहुँओं का किरदार निभाने वाली इन अभिनीत्रियों ने भी बॉलिवुड में आते ही बोल्डनेस का तड़का लगाया और खूब जादा लाइम लाइट पछोरी विलन सभी में से किस अक्ट्रिस का बोल्ड अंदाज आपको सबसे ज़ादा पसंदाया और क्या टीवी इंडस्ट्रि से बॉलिवुड इंडस्ट्रि में आने का इन अभिनीत्रू का पैसला सही है या फिर नहीं इस बारे में अपनी राय कॉमेंट करके हमें ज़रूर बता झाले